नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कर्क राशि, शनिदेव राहु के नक्षत्र में प्रवेश करने जा रहे हैं। राहु के नक्षत्र में जब शनिदेव प्रवेश करेंगे तब आपकी लाइफ में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम यही जानेंगे। साथ ही ये भी जानेंगे कि शनिदेव अभी वक्री चल रहे हैं 15 नवंबर तक। इस मध्य क्या कुछ होने जा रहा है आपकी लाइफ में, अभी तक जो चीज़ें प्राप्त नहीं हो पा रही थी वो कितने हद तक आपको मिलेगी और किन चीज़ों को बेहतर करके आप अपने भाग्य का साथ पा सकते हैं, उपाय वो कौन से हैं, तमाम बातें जारी हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए, शनिदेव वक्री चल रहे हैं और आधा से ज़्यादा वक्त बीत चुका है उनके वक्री रहते हुए। 29 जून को ही वक्री हुए थे 15 नवंबर तक, और अभी ये सितंबर का महीना भी बीतने पे है। अब देखिए, जो कर्क राशि वाले हैं, जब आपके ऊपर ढैया चल रही है और वक्री अवस्था में है तो ढैया का प्रभाव कम हो चुका है आपके ऊपर। तो उम्मीद है कि बहुत सारे कर्क वालों को राहत बहुत सारी मिली होगी, आपके अधूरे कार्य बन गए होंगे। ढैया का प्रभाव जैसे ही कम हुआ, हटा, यहाँ से चीज़ें आपके ऊपर बेहतर होने लगती है। जो कार्य आपके अधूरे थे, पूरे नहीं हो पा रहे थे, लाख प्रयास के बाद आप महसूस कर रहे होंगे कि करियर में आप ग्रो करने लगे हैं, संतुलन आ गया, एक बैलेंस बन गया है। तो 15 नवंबर का तक का जो वक्त है, आप कोई कार्य भी, आपके घर में कोई मंगल कार्यक्रम हो सकता है। अष्टम भाव में चल रहे हैं, कर्म के स्वामी हैं और करियर के भी कारक हैं। अब अष्टम भाव यहाँ पर शनिदेव, अब शनिदेव करीब डेढ़ महीने का जो वक्त है, इस मध्य आपके तमाम अधूरे कार्य पूरा करवाकर फिर से ढैया का प्रभाव डालेंगे आपके ऊपर। आप हमेशा ये समझ लीजिए कि आपका भाग्य का साथ यहाँ अगर हम 50-50 की बात करें तो समझ लें कि भाग्य का साथ अगर 70 है तो मेहनत आपको 30 करना होगा। तो इस समय ये समझ कर चलिए कि आपका जो भी कार्य में आप जरा सा भी मेहनत कर लेंगे वो कार्य आपका बन जाएगा। वक्री अवस्था में है अष्टम में, अब यहाँ पर अच्छा परिणाम देंगे और वो भी तेजी से शुभ परिणाम। अष्टम भाव पर शनि का होना वैसे तो जीवन में बहुत सारे परिवर्तन लाता है, रुकावट विलंब को भी दिखाता है अष्टम भाव। लेकिन अगर हम कार्य क्षेत्र की बात करें तो रुकावट विलंब के बिल्कुल विपरीत है। जैसे ही वक्री हुए हैं, एक घर पीछे घर का प्रभाव यहाँ पर से देंगे, यानी सप्तम भाव का देंगे। और यहाँ पर योग भी बन रहा है, दसम भाव से दसम भाव में होने के कारण सप्तम भाव आपके अपने करियर और बिजनेस का भाव है, तो मजबूती मिली हुई है। लेकिन शनिदेव यहाँ पर आपके लिए अष्टम भाव आपके लिए चूंकि बहुत इंपॉर्टेंट है और सप्तम भाव में बैठेंगे तो थोड़ा सा वैवाहिक जीवन में मुश्किलें देंगे। तो रिश्तों को संभालिए और पार्टनरशिप में काम करते हैं तो हर तरफ नजरें बनाए रखें, आंखें बंद कर भरोसा किसी पर नहीं। इस समय आप वो काम करें जो आपको पसंद आता है और आपके लिए तंत्र मंत्र, पूजा पाठ, दान धर्म, ये सभी चीज़ें इस समय करने के भी योग हैं। अष्टम भाव गुप्त कार्यों का भी भाव है। कोई कार्य आप गुप्त रख पा रहे हैं या नहीं, लेकिन शनिदेव स्नेह स्नेह चलते हैं, धीरे धीरे चलते हैं, विलंब के भी कारक हैं। तो शनिदेव कार्य तो आपका करवाएंगे, उसका फल भी देंगे, पर धीरे धीरे उतावलेपन में आके चीज़ों को गड़बड़ मत कीजिएगा। तो अष्टम भाव अनिश्चितताओं का भाव है, गुप्त दान का भाव है। तो ये दान अगर इसमें आप किसी को कुछ मदद करते हैं तो ये समझ लें कि इसका फल आपको शनिदेव जरूर देंगे। हालांकि इस समय सप्तम भाव का परिणाम दे रहे हैं और जैसे ही पंद्रह नवंबर को मार्गी होंगे दोबारा से फिर आपकी ढैया का फल देने लगेंगे अष्टम भाव का, तब यहाँ पर से फिर से एक बार दाम्पत्य जीवन में परेशानी थोड़ी, माता पिता के स्वास्थ्य में थोड़ा कष्ट, ये सभी चीज़ें फिर होने लगेगा। तो जीवन साथी के साथ तालमेल बनाकर आप चलिएगा, रिश्तों का ध्यान रखिएगा, क्योंकि शनिदेव आपका बैलेंस करते हैं। सप्तम भाव आपके मित्र का भी है, तो किसी मित्र का सपोर्ट आपको चाहिए होगा। तो एक दो दोस्त जरूर लाइफ में रखिए ताकि सपोर्ट आपको समय पर मिलता रहे। और पार्टनरशिप का भी सप्तम भाव है, तो ऐसे में जो ऐसा कोई काम करें जो पार्टनरशिप में हो या रिलेशनशिप में अगर आप सबके किसी के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं तो यहाँ पर चीज़ें स्थिर बढ़िया रहेगी। अब सप्तम भाव को व्यवसाय कार्य क्षेत्र में परिवर्तन का भी भाव माना जाता है। तो शनिदेव अभी मुड़े हुए हैं, वक्री अवस्था में है, यानी पीछे का परिणाम दे रहे हैं, लेकिन ऐसा आपको परिणाम देंगे जिसके बारे में आपने सोचा ही नहीं था। तत्काल काम बनेगा, अभी जो फल दे रहे हैं वो काम आपका क्विक बनेगा, आपका रुझान भी बढ़ेगा। एक तो धर्म की तरफ, दूसरा तंत्र मंत्र की तरफ, और तंत्र मंत्र या किसी ऐसे माध्यम से सिद्धि आप प्राप्त कर सकते हैं जो लंबे समय से आपका सपना था। तो जो लोग इस क्षेत्र में हैं उनको महसूस हो रहा होगा कि हाँ, सिद्धि की तरफ आपका ध्यान मुड़ा हुआ है।
भाई यहाँ पर एक और चीज़ है कि भाइयों का आपको सपोर्ट भी दिलवाएंगे, लेकिन शनिदेव जहाँ बैठते हैं उस स्थान जहाँ पर दृष्टि डालते हैं उस स्थान को तबाह करते हैं, जहाँ बैठते हैं उस भाव को रोशन करते हैं। उनकी तीसरी दृष्टि छठे भाव पर आपके नौकरी का भाव है। नौकरी के मामलों में अच्छा वक्त है, पॉजिटिव। और शनि का सप्तम दृष्टि अब वक्री है, लेकिन फिर भी सप्तम भाव पर उनकी दृष्टि सबसे ज़्यादा बेहतर फल देगा। तो ऐसे में द्वितीय भाव पर सप्तम दृष्टि है। ये भाव होता है कुटुंब का, वाणी का, धन का। तो आपकी वाणी से किसी को आहत ना हो कोई, इसका ध्यान रखिएगा, ध्यान दीजिएगा। और अच्छा करने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो अपने छत पर पंछियों को दाना ना डालें, नहीं तो आपका राहु बिगड़ जाएगा। अब राहु के नक्षत्र में शनिदेव आ रहे हैं, शतभिषा नक्षत्र में, तो राहु को बिगड़ने नहीं देना है। दूसरा, घर में कोई बंद पड़ी घड़ियां हैं, आपके घर के दरवाजे के ऊपर, खिड़कियों के ऊपर घड़ी रखी हुई है, उसको वहाँ से तुरंत हटाइए। बंद पड़ी घड़ियां हैं उसको हटाइए, सेल लगवाइए। टूटी फूटी घड़ियां हैं उसको फेंक दीजिए या किसी को दे दीजिए, लेकिन आप यूज़ मत कीजिए। ये पीरियड ऐसा है जो मनोरथ को पूर्ण करेगा, लेकिन कुछ चीज़ों को आप ठीक करके मनोरथ को जल्दी पूरा करवा सकते हैं। पैसे से अगर हम पैसे की बात करें, धन की बात करें, तो फंसा हुआ रुका हुआ धन इस पीरियड में आएगा, आप प्रयास जरूर कर लीजिएगा। और इस समय सबसे बड़ी बात कि आपको शारीरिक रूप से थोड़ा मेहनत करना चाहिए, योगा एक्सरसाइज करना चाहिए। घर में या छत पर कबाड़ को इकट्ठा ना होने दें, तुरंत हटाइए, नहीं तो पूरी तरह से फल आपको नहीं मिल पाएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।